तो देखो तुम्हारे प्री बोर्ड आने वाले हैं और मुझे पता है कि आप सभी लोग को बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर करने हैं प्री बोर्ड के अंदर, लेकिन वही बात है, कल मैंने कम्युनिटी पोल डाली, उसके अंदर अधिकतर बच्चों ने कहा कि भैया मेरी तैयारी नहीं हो पाई है, भैया मैं कम समय के अंदर किस तरीके से जो है इसको कंप्लीट करूंगा। तो मैं आप सभी लोग को बता दूं, ये वीडियो डेडिकेटेड है, फुली डेडिकेटेड है। अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि मतलब इसके अंदर मैं ऐसी घिसी पिटी टिप देने वाला हूँ, नहीं, ये प्रॉपर तरीके से प्री बोर्ड के लिए ही आप सभी लोग की टिप है। और अगर आप लोग इसको फॉलो करोगे तो मैं लिखित दे सकता हूँ डेफिनेटली कि आप लोग के प्री बोर्ड के अंदर कितना भी कम समय बचाओ, बहुत ही कम समय बचाओ, आप लोग बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर जाओगे definitely hundred and one percent. तो मैं स्टार्ट करूंगा अपनी सबसे पहली टिप्स। तो सबसे पहली टिप है कि आप लोग को कॉपी और पेन लेकर के बैठना है और ये देखना है कि आपके पास एक्चुअल में कितना टाइम बचा हुआ है। ये मत सोचना कि भैया मेरे तो यार चौबीस से अभी मेरे पास दस पंद्रह दिन है, नहीं, ऐसा नहीं है। सच बता दूं, आप लोग का चाहे पंद्रह से हो बारह से हो, आपके पास दस पंद्रह दिन नहीं है, आपको उसमें स्कूल भी जाना होगा। तो ये देखो कि आपको किस किस दिन स्कूल जाना है, आप ये देखो कि आपको किस किस दिन यहाँ पे कोचिंग जाना है, कुछ एक्स्ट्रा काम है घर का, कौन कौन से दिन क्या क्या, सब फंक्शन को हटा करके जो आपके पास एक्चुअल में आप लोग की सेल्फ स्टडी, आपके खुद की स्टडी जिसमें आप लोग पूरा अच्छे तरीके से पढ़ोगे, वो कितना टाइम बचेगा ये पहले निकालो। अगर तुम ये निकाल लेते हो ना, तभी तुम्हारे पास मतलब एक तरीके से प्रोकास्टिनेशन, मतलब कि उस चीज को टालने की आदत, क्योंकि अभी तो तुम्हें लगेगा पंद्रह दिन का टाइम है, दस दिन का टाइम है, सात दिन का टाइम है, लेकिन जब तुम एक्चुअल निकाल लोगे ना, अगर मैं इतने इन सब चीजों को हटा दूं और मेरे पास एक्चुअल पढ़ने का जो टाइम है वो एक से दो दिन का, अरे यार मतलब मेरे को मेहनत करनी है, तो ये तुम्हारे अंदर पोटेंशियल आ जाएगा अगर तुम ऐसा करते हो। अब मेरी सेकंड टिप है कि आप लोग को कितना सिलेबस इस समय पूरा करना है। देखो मैं आप सभी लोग को बता दूं, अगर तुम्हारा पूरा है तो ठीक है। अब कई बच्चे ऐसा जिनका पूरा नहीं है, बच्चों को ये डर है कि भैया मैं कितना पढ़ूं, मैं क्या पढ़ूं, इस समय मेरे को क्या क्या चीजें करनी चाहिए। तो तुम्हारे लिए यहाँ पे खास है, आपने कितना पढ़ा है ये सबसे पहले देखो। अब देखो ऐसा तो होगा नहीं कि आप सभी लोगों ने कुछ भी ना स्टडी करी हो, एक दो चैप्टर तो पढ़ा होगा ना। अब आप लोगों ने जो चैप्टर पढ़ा है ना उसको सबसे पहले अच्छे से रिवाइज कर लो। अब जितना इतना आप लोगों ने कर लिया ना, उसके बाद आप लोग को सिर्फ एक ही काम करना है, अगर आपके पास टाइम बचा हुआ है, ठीक है, अगर टाइम बचा हुआ है तो इस समय आप लोग को ज़्यादा मार्क्स की वेटेज रखने वाले चैप्टर को पढ़ना है। हाँ, ज़्यादा मार्क्स की वेटेज वाले चैप्टर कौन कौन से, मैंने ब्लूप्रिंट डाल रखा है, आप लोग जा करके देख सकते हो कि कौन सा चैप्टर आप लोग के कितने मार्क्स का, क्लास टेन के बच्चों को कह रहा हूँ, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस समय आप लोग को वो चैप्टर नहीं करने जो ईजी हो और कम मार्क्स हो। ईजी हो कम मार्क्स के हो बेकार है, नहीं चलेगा। अगर ईजी है और ज़्यादा मार्क्स का है तो वो चल जाएगा। तो आप लोग को ये देखना है कि कौन सा चैप्टर सबसे ज़्यादा मार्क्स की वेटेज रखता है। बेशक आप लोग एक दो चैप्टर छोड़ दो जो कम मार्क्स वाले, लेकिन अगर ज़्यादा मार्क्स वाले चैप्टर एक बार ही कंप्लीट हो गए ना, फिर तो तुम्हारी यार लॉटरी लग चुकी है, ठीक है। तो आप लोग को इस समय वही सिलेबस पढ़ना है और कम से कम यार अपने प्री बोर्ड देने से पहले सत्तर से अस्सी परसेंट सिलेबस को कंप्लीट करके रखना। ऐसा नहीं कि मतलब बीस तीस परसेंट कंप्लीट है उसमें आपका काम नहीं चल सकता। सत्तर अस्सी अस्सी परसेंट वो पक्के वाला कंप्लीट होना चाहिए। जो भी चैप्टर पढ़ो शिद्दत के साथ पढ़ो, ऐसा नहीं कि मतलब जो छोड़ रहे हो तो छोड़ दो, लेकिन जो पढ़ रहे हो ना उसको अच्छे से पढ़ना है, मतलब उसमें से कोई भी क्वेश्चन है तुम्हारा कंप्लीट होना चाहिए। अब मेरी थर्ड टिप है, बेसिकली ये ना मिस्टेक हो सकती है आप लोगों से, आपके प्री बोर्ड के अंदर कम मार्क्स होंगे। हाँ, ये टीचर्स करते हैं, मैं आपको सच बता रहा हूँ। आप लोग के प्री बोर्ड के अंदर ना सत्तर परसेंट होंगे, साठ परसेंट होंगे, पचास परसेंट होंगे, ऐसा हो सकता है किसी किसी बच्चे के साथ। तो ये मत समझना कि मेरे इतने परसेंटेज हो गए। भाई पेपर ना टीचर बहुत हार्ड चेकिंग करता है, प्री बोर्ड के अंदर सबसे ज़्यादा हार्ड चेकिंग होती है। जि, जितने मार्क्स आप लोग के आए ना, ऐसा नहीं कि अस्सी परसेंट आ रहे हैं आप लोग के, आप लोग सोच रहे हो कि मैं बीस परसेंट से तीस परसेंट बढ़ा दूंगा तो सौ परसेंट हो जाएंगे। नहीं, इतना मान के चलो कि अगर आपके सत्तर से अस्सी आ रहे हैं तो आप लोग एंड में जाकर के जो आपका मेन बोर्ड होगा ना उसके अंदर पचानवे प्लस आप लोगों को कोई नहीं रोक सकता। अस्सी से अस्सी पचहत्तर परसेंट आ रहे हैं अगर आप लोग के प्री बोर्ड के अंदर, अगर आप लोग के सत्तर परसेंट आ रहे हैं तो ये समझो कि अस्सी पचासी पार तो तुम्हारे आएंगे। प्री बोर्ड के अंदर की बात कर रहा हूँ, ये मतलब ज़्यादा स्कूलों की बात है, क्योंकि जो टीचर्स होते हैं ना वो ये चाहते हैं कि बच्चा को अगर मैं ज़्यादा मार्क्स प्री बोर्ड में दे दूंगा तो ओवर कॉन्फिडेंट हो जाएगा, क्योंकि उनको नहीं पता कि कौन सा बच्चा कैसा है, ठीक है। तो वो ओवर कॉन्फिडेंट होकर के वो बोर्ड के लिए उतनी मेहनत नहीं करेगा, क्योंकि उसको लगेगा कि यार मेरे तो ज़्यादा मार्क्स आ चुके हैं, मेरे को क्या पढ़ने की जरूरत है। इसलिए आप लोग के जो टीचर्स है वो हार्ड चेक करते हैं प्री बोर्ड के अंदर। तो ये मतलब इसको सोच करके परेशान मत होना अगर कम मार्क्स आते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है आप लोग जितना हो सके मैक्स टू मैक्स ये सोचो कि प्री बोर्ड के अंदर ही मेरे बहुत अच्छे मार्क्स आने चाहिए। लेकिन स्टार्टिंग में बता दिया कि डीमोटिवेट मत होना, ये मेरा मेन मोटिव है। ये नहीं कि आप लोग सत्तर से अस्सी परसेंट वाले काम करना, नहीं, ऐसा नहीं करना, मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है। चौथी टिप आप सभी लोग की, सबको सेम इंपॉर्टेंस नहीं देनी, सारे सब्जेक्ट को सेम इंपॉर्टेंस कम समय के अंदर नहीं देनी। अगर दो दिन है, चार दिन है, पांच दिन है, अगर आप लोग सबको सेम इंपॉर्टेंस दे रहे हो, मतलब कि आप लोग सोच रहे हो मैं मतलब साइंस को भी इतना दूंगा और इंग्लिश को भी इतना दूंगा, हिंदी को भी इतना दूंगा, नहीं, ऐसा इस टाइम पे नहीं चलेगा। आ, स्टार्टिंग से करते तो ठीक था, इस समय आप लोग को जो मेन सब्जेक्ट है सबसे पहले उनको निपटारा मारना है। पांच दिन का टाइम अगर मैं मान के चलता हूँ पांच दिन का टाइम है, तो तीन दिन तो आप सभी लोग साइंस, मैथ और एस एस टी को निपटाओ दो, पूरी तरीके से निपटा दो। और जो रात का टाइम आप लोगों के पास बचा होता है ना, जैसे रात को सोने जा रहे हो उसके पहले भाई हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, इतना तो कर सकते हो ना, आधा घंटा बैठ करके कहानी पढ़ लो इंग्लिश की। भाई स्टोरी तो होती है, उसके क्वेश्चन तो ऑटोमेटिक बन जाएंगे जब आप लोग कहानी पढ़ लोगे। तो ऐसा कर लो कि रात को सोने से पहले कर लो, अगर पाँच दिन का टाइम है आप लोग के पास, लेकिन सबसे पहले साइंस, मैथ और एस एस टी को निपटाओ, क्योंकि अगर वो नहीं निपटेंगे ना तो एंड में जा करके इंग्लिश और हिंदी तो यार देखो एक मतलब ऐसी कंडीशन आ जाएगी आप लोग के पास, कम समय बचा हुआ है तो वो निपट निपट भी सकते हैं। लेकिन अगर इंग्लिश और इंग्लिश करो, मैथ, एस एस टी, science, वो निपटने वाले सब्जेक्ट नहीं है, उनको पढ़ना पड़ता है, कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर करने पड़ते हैं, तो उनको सबसे पहले निपटाने की कोशिश करो जितना जल्दी हो सके आप लोग के पास, ठीक है। अगला है आप लोग का पांचवी टिप है, ज़्यादा रिसोर्सेज के चक्कर में नहीं फंसना। आप लोग यहाँ पे अलग अलग किताबें ले लोगे, नहीं, ऐसा नहीं करना। एक होगी एन सी ई आर टी, उसके बाद हो गया पी वाई क्यू। देखो चैप्टर वाइज पी वाई क्यू मैंने डाल रखे हैं क्लास टेन के बच्चों को, अगर चाहिए तो यार देखो डिस्क्रिप्शन में नहीं मिलेगा आप लोग को लिंक, आप चैनल पे जाओगे ना ये वीडियो आप लोग को मिल जाएगी, चैनल पे जाओगे ना ये वीडियो देखेगी, इस वीडियो को देख लेना, प्री मतलब जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है चैप्टर वाइज, भाई चैप्टर वाइज वो आप लोग को मिल जाएंगे। तो एन सी ई आर टी आपको करनी है और पी वाई क्यू करनी है चैप्टर वाइज, और हो सके तो यार सैम्पल पर सॉल्व कर लेना, एक दो सैम्पल पर सॉल्व कर लेना, ज़्यादा नहीं करने की जरूरत है, और नहीं करना सॉल्व तो तुम लोग यहाँ पे पी वाई क्यू और एन सी ई आर टी को सबसे पहले अच्छे से निपटा लो, तुम्हारे लिए इनफ होगा, ठीक है, मतलब इतना कहूँगा। तो यहाँ पे ये वीडियो एंड होती है। रिवीजन करना और जितना हो सके उतना रिवाइज करना, क्योंकि रिवाइज करने से वो जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से आपका बिल्ड होगा। बस यहाँ पे इस वीडियो को एंड कर।